हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को थंबनेल पर जितने सारे बातें लिखी हुई मिली, जितने सारे क्वेश्चन लिखे मिले, सभी का जवाब आपको इस वीडियो के अंतर्गत मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। सबसे पहला क्वेश्चन है CET kya hai, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है और इसके अंतर्गत आप सभी को जैसे रेलवे में सीबीटी वन के एग्जाम होते थे, एसएससी में टायर वन का एग्जाम होता था और बैंकिंग में जो है प्रीलिम्स वन का एग्जाम होता था। इन सभी एग्जाम्स को ख़त्म करके एक ही एजेंसी ये सारे एग्जाम अब एक साथ कराएगी। तो इससे जितने सारे कैंडिडेट होंगे वो जो है CET में आवेदन करेंगे, CET में रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर वो एग्ज़ाम देंगे। एक साल में दो एग्ज़ाम होगा और उनका जो स्कोर होगा उस स्कोर के हिसाब से वो यदि पास कर जाते हैं CET एग्ज़ाम तो वो फिर जो है एसएससी में या बैंक में या रेलवे में अपना फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हैं और फिर उसका एग्ज़ाम वो दे सकते हैं। तो यह तीन साल के लिए वैलिड होगा। जब आप एक बार CET पास कर लीजिएगा तो वो तीन साल के लिए वैलिड होगा। सिलेबस में क्या होगा, सिलेबस में कुछ चेंज भी होगा या सिलेबस में क्या होगा? तो सिलेबस में कुछ ज़्यादा चेंज नहीं हो सकता, क्योंकि हम जानते हैं कि रेलवे, एसएससी और बैंक के जो सीबीटी वन एग्जाम के सिलेबस हैं वो काफ़ी मिलते जुलते सिलेबस हैं। बस थोड़ा सा मान लीजिए बैंक का है तो उसमें थोड़ा सा रीजनिंग ज़्यादा करके डेवलप है, एसएससी का है तो थोड़ा मैथ करके ज़्यादा थोड़ा कम टाइम लगता था और मैथ करके डेवलप रहता था, और जो रेलवे का है तो उसमें क्या कहता है थोड़ा जीके जीएस ज़्यादा रहता था, मैथ कम रहता था। तो इस प्रकार से रहता था, तो ज़्यादा तैयारी लोग करते थे उस हिसाब से। रेलवे के कैंडिडेट जीके जीएस की ज़्यादा तैयारी करते थे, एसएससी के कैंडिडेट जो है वो मैथ की तैयारी करते थे, रीजनिंग की तैयारी करते थे, और फिर बैंकिंग के कैंडिडेट जो है वो रीजनिंग की ज़्यादा तैयारी करते थे। तो अब इस तरह से जो है कुछ नहीं होगा, सिलेबस जो है वही रहेगा, मैथ, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश। और ये जो होगा आपको लगभग तो चौदह भाषा में, लगभग फोर्टीन लैंग्वेज में जो है आपको मिलेगा। तो कोई भी परेशानी नहीं होगी, काफ़ी इजी ही रहेगा। तो अब क्या होगा, CET लागू होने से क्या होता है, नौकरी पाना आसान होगा या मुश्किल होगा? तो CET लागू होने से होने से जो होगा नौकरी पाना वो मेरे हिसाब से जो है आसान भी है और मुश्किल भी है, क्योंकि अब जो है कैंडिडेट को एक सिलेबस पढ़कर तैयारी करनी होगी, तो उस हिसाब से जो है इसका जो आपका जितना भी मार्क्स होगा वो हाईएस्ट रैंक जाएगा। सीबीटी वन में जो है लगभग आपको सौ में अस्सी का स्कोर करना पड़ेगा। यदि सौ नंबर का एग्जाम होता है तो ज़्यादा स्कोर करना पड़ेगा, क्योंकि सारे दिमाग वाले यहाँ पे आ गए। जो भी होते हैं, जो आपको बैंक की तैयारी कर रहे हैं उनका उनसे भी आपका टक्कर हो गया, जो आपको रे, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं उनसे भी आपका टक्कर हो गया, जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उनसे भी आपका टक्कर हो गया। तो सभी से आपका टीयर वन में टक्कर हो जाएगा। तो आप जो है यदि आप अपने आप में बेटर हैं, आप अपने आप में अच्छा पढ़ रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और यदि आप पढ़ने में कमज़ोर हैं, आप यदि सिर्फ जीके जीएस आपका मजबूत है तो आपको यहाँ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। आप एक चीज़ पर यदि अपना सिलेक्शन, दो चीज़ पर अपना सिलेक्शन पाना चाहते थे तो वो चीज़ जो है यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत क्रिएट करने वाली है। तो अभी वैसे लागू भी नहीं होगा, दो हज़ार इक्कीस से लागू होगा, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, अभी टाइम है।
दूसरा है कि आपको जो है सिलेबस में क्या चेंज होगा डिस्कस कर लिया, CET, इससे जो है विद्यार्थियों पर क्या असर पड़ेगा, और इससे जो है अभ्यर्थी पर कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला है, तो बहुत कम असर पड़ेगा। अब अगला क्वेश्चन आता है मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन के जो है कैंडिडेट, इन सब का क्या क्या होगा। तो मैट्रिक लेवल पर एक बार CET होगा, CET का एग्जाम होगा, इंटर लेवल पर भी CET का एग्जाम होगा और ग्रेजुएशन लेवल पर भी सीबीटी का एग्जाम होगा। तो जब भी रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा तो जब भी वहाँ पे CET का जब फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे दिया जाएगा कि आप मैट्रिक कैलकुलेशन है तो मैट्रिक भरिए, आप इंटर लेवल का कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो इंटर लेवल का भरिए, आप ग्रेजुएशन लेवल का जॉब करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन लेवल पे भरिए। आप तीनों पे टिक कर सकते हैं, यदि आप तीनों का करना चाहते हैं तो तीनों को टिक कर सकते हैं। तो उस प्रकार से जो है यहाँ पे किया जाएगा। और जो भी CET one collect कर लेंगे फिर उसके बाद जो है वो बैंक यदि जाना चाहते हैं तो बैंक का फॉर्म भरेंगे, फिर यदि वो रेलवे में जाना चाहते हैं तो रेलवे का फॉर्म भरेंगे, और एसएससी में जाना चाहते हैं तो वो एसएससी का फॉर्म भरेंगे। तो इस प्रकार से होगा जितना सारा चीज़ जो है और होगा। आपके, मुझे लगता है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, और यदि डाउट्स नहीं क्लियर हुए हैं तो मैं आपको अभी स्क्रीन पर जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, आप इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कीजिए, मैं आपको सारा डाउट्स जो है क्लियर करके बता दूंगा। अब सबसे बड़ा सवाल रहता है कि उम्र सीमा क्या होगी। तो उम्र सीमा में कुछ ज़्यादा चेंजेज नहीं होगा, और ये जो होगा जिस तरह से आपको C B T one clear करने के बाद जो बैंक की उम्र सीमा है वो बैंक में लगेगी, जो एसएससी की उम्र सीमा है वो एसएससी में लगेगी, और जो रेलवे की उम्र सीमा है वो रेलवे में लगेगी। तो सी टी वन से कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप कितना बार भी, साल में दो बार एग्जाम होगा, आप दो बार दे सकते हैं। आप पास कर गए एक बार तो फिर दोबारा भी दे सकते हैं, आपको नंबर अच्छा स्कोर करना है तो ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। एक अच्छा ही चीज़ है, सरकार के द्वारा अच्छा ही कदम उठाया गया है। कम से कम जो लोग नौकरी के लिए दिन रात तैयारी करते रहते थे, करते रहते थे, करते रहते थे, तो उनको थोड़ी सी आसानी मिलेगी। अब उनका यदि देख लेंगे कि वो C B T one clear कर पा रहे हैं तो वो वेट करेंगे, और नहीं क्लियर कर पा रहे हैं तो वो प्राइवेट कंपनी की तरफ अपनी रुझान जो है अपना जो उधर जाएंगे, अपना दूसरा बिजनेस करेंगे। यदि वो सी बी टी वन, तो गार्जियंस को भी आसानी होगी और बच्चों की भी आसानी होगी। गार्जियन भी अब ये प्रेशर बनाएंगे बच्चों पर कि C B T one clear करो तभी तो तुमको एसएससी की तैयारी, बैंक की तैयारी या रेलवे की तैयारी करने देना है। तो इसलिए मेहनत थोड़ी बढ़ गई है, जो भी स्टूडेंट पर हुआ वर्कलोड थोड़ा सा बढ़ गया है, बट उम्मीद है कि अब सब कुछ टाइम पर होगा और टाइम पर होना एक अच्छी बात है। तो उम्मीद था मैं इसको अच्छा ही मानता हूँ। चलिए आज के लिए बस इतना ही रहते हैं। व्हाट्सएप नंबर जो आपको दिखा वो व्हाट्सएप नंबर जो है आप जो है उस पर कोई भी डाउट होता है तो आप पूछ सकते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye. Video कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी साथियों के साथ। इंपॉर्टेंट वीडियो है तो शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलिए आज के लिए रहने देते हैं।